नेटफ्लिक्स वालों ने बोल दिया ना भाई आठ एपिसोड है ख़त्म कर कितने लंबी करेगा भाई हमारे पास इतना टाइम नहीं है।
शमा भी गायब, वली भी, भी वली मोहम्मद भी गायब, सब गायब, आधे से ज़्यादा लोग जो है ना वो उनकी सेंस बन नहीं रही है।
हम्म।
नहीं बस ये वही
सोचा मेरे ख्याल से बहुत कुछ गया है कैरेक्टर के बारे में लेकिन कम एपिसोड्स की वजह से अब आठ से ज़्यादा भी तो कर सकते हो ना कोई इस पर लिमिटेशन तो नहीं होती यार। ये समझ में नहीं आ रहा अच्छा इस एपिसोड में लगा है कि सबने जो है ना अब सब सच्चाई के पुतले बन गए सब।
ये किया वो किया।
किसी का भी ले लें कोई किसी से है ही नहीं लॉयल ही नहीं है उस्ताद जी सबसे बड़ी मिसाल है।
आलम का ले रहे हैं, वहीदा का ले रहे हैं, फरीदन का ले रहे हैं, है ही नहीं। इसका
तो ख़वातीन हज़रात एपिसोड सेवन के रिव्यू के साथ आपके सामने हाजिर हुए हैं। मैं हुसैन और मेरे साथ मौजूद है शाहरुख नए लुक के साथ।
<laughs>
तो आज शाहरुख से पहले आगाज़ करते हैं अपने लुक के बारे में आपको एक्सप्लेन करेंगे। पिछली दफ़ा अपने बालों की बात की थी और आज हम बात करेंगे इनके करंट लुक के बारे में।
पिछली बार जो था ना वो मैंने आपको बताया था कि इसमें बाल कटवाए हुए हैं गर्मी का। अभी मुझे थोड़ी सी ठंड लगी, आपने हुडी पहन ली, मैंने बोला मैं डबल चाहिए।
हम्म हाँ।
ये हमने विंटर्स में रिकॉर्ड किया है।
हम्म बिल्कुल बिल्कुल।
<laughs> वही आप आप
अच्छा आ, आपको देख के जो ना मुझे वो याद आ गया मैथ्स में आपने सेट्स पढ़े?
क्या पढ़ हाँ पढ़े जी जी।
सेट सेट पढ़े उसमें एक होता है यूनियन। <laughs> समझते गए होंगे आप। तो ख़वातीन हज़रात से गुजारिश है जितने भी लोग देख रहे हैं सबसे पहले जो है ना आपने देखना एपिसोड फाइव गौर से शाहरुख भाई को। फिर आपने देखना एपिसोड सिक्स और फिर आपने वापस आके एपिसोड सेवन देखना है। फिर आपको कॉन्सेप्ट समझ में आएगा कि सेट्स में जो यूनियन था ना वो था क्या।
और फिर एट में क्या होता है?
जी।
इंटरसेक्शन होता है वो नल सेट होता है।
<laughs> वो तो डिपेंड करता है।
एक होता है ना वो आपका जो वो होता है चार्ट होता है उसके अंदर दो ओवरलैप कर रहे होते हैं ठीक है तो वो इंटरसेक्ट जो कर रहा होता है।
हाँ। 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 वो तो जो बीच में आ गया वो तो यूनियन हो गया ठीक है।
हम्म।
फिर एक वो भी होता है कि डिफरेंस भी होता है वो मेरे ख्याल से इंटरसेक्ट होता है क्या होता है इतना अच्छा इतना हाँ कुछ भी नहीं होता हाँ।
हाँ। नल सेट नल सेट एक नल सेट उसमें कुछ भी नहीं होता।
तो आप नल सेट बन गए।
तो हाँ हो सकता है मैं हो सकता है मैं बैठा ही ना हूँ।
अच्छा गुड वन।
ये भी हो सकता है। तो खैर हाँ ये विंटर्स में हमने रिकॉर्ड किया अगर आपको अभी हमें देख के गर्मी लग रही है तो प्लीज़ हमें माफ़ करें।
हाँ सही है। जी जी। इसलिए हमने एसी भी जो है इस वक्त जो है अट्ठारह पे करवा लिया है छब्बीस पे था पहले।
हाँ।
तो बड़ी गर्मा गर्म बातें होने वाली है एपिसोड सेवन को लेके क्योंकि हम यही कह रहे थे पिछले दो एपिसोड से कि इतनी डेवलपमेंट हो गई इतनी डेवलपमेंट हो गई है तो सेवन्थ में तो इंतहा हो गई है। क्योंकि अब लग रहा है संजय साहब को एपिसोड ख़त्म करना है ना गुस्सा आ गया कि भाई नेटफ्लिक्स वालों ने बोल दिया ना भाई आठ एपिसोड है ख़त्म कर कितने लंबी करेगा भाई हमारे पास इतना टाइम नहीं है।
गुस्सा आ गया गुस्सा आ गया उन्हें। यार अब तक का जो था मेरे ख्याल से ये बहुत ही कोई डार्क एपिसोड था।
ओए होए होए अच्छा नहीं लगा मुझे वैसे देख के।
ओहो हो हो बड़ा गमगी गमगीन और बड़ा जो है ना दर्दनाक।
हाँ जितना गुस्सा आ रहा था ना सारे विलन्स पे अब थोड़ा सा तरस भी आने लगे कि यार अच्छा नहीं किया इसके साथ।
यार एक वो चीज़ होती है खैर हम जिस चीज़ की बात करें मेरे ख्याल से वही था कि ताजदार ने एक तो वो हो गया कि भाई गवाही दे देता है कि भाई आलम ही की ही रिस्पॉन्सिबल है क्योंकि वो वो चूज़ करता है कंट्री को चूज़ करता है लव के ऊपर और फिर ऑब्वियसली मलिका जान जाती हैं उसको बचाने या जो भी है।
हाँ या वो बड़ा यार अजीब था यार। हम्म। ये कैसा प्यार था यार?
पहले तो वो भागने लगता है कि नहीं नहीं उसने आलम को गिरफ्तार कर लिया जब रेबल्स के साथ होता है रेबल्स रोकते हैं उसको भाई तू चूज़ कर क्या प्यार या मुल्क।
यार हर करेक्टर का जो इन सब का जो रिलेशनशिप है ना किसी का कुछ समझ नहीं आया मुझे ठीक है?
हम्म।
कोई इतना स्ट्रॉन्ग है नहीं किसी का भी ले लें। बिब्बो और मलिका का ले रहे हैं या मलिका का और आलम का ले रहे हैं वहीदा का ले रहे हैं फरीदन का ले रहे हैं है ही नहीं।
किसी का भी ले लें कोई किसी से है ही नहीं लॉयल ही नहीं है उस्ताद जी सबसे बड़ी मिसाल है।
इसका जब आलम आई भी थी घर छोड़ के ठीक है जब ताज तब पहले उसने रिजेक्ट कर दिया उसके बाद फिर उसने एक्सेप्ट कर लिया उसके बाद उसको और प्यार हो गया फिर अब यहाँ जाके उसने फिर रिजेक्ट कर दिया फिर आगे और भी चीज़ें हुई।
हम्म। हम्म। आप ये देखें कि अभी जाते हैं लोग मलिका जान के पास कहते हैं कि भाई आलम को छुड़ा लो वो थी मैं नहीं छुड़ाऊंगी फिर जाके खुद ही छुड़ाने निकल जाती है पहुंच जाती है थाने।
और इतना छुड़ाने चली जाती हैं कि वो किस हद तक चली जाती हैं।
अपनी इज्जत छुड़वा लेती है वहाँ पर।
वो वहाँ पे वेट भी कर रही हैं चीज़ कर रही हैं ठीक है पहले चार चार पाँच पाँच घंटे वेट किया।
हम्म। यार मुझे ये समझ में नहीं आया कि वो जो इतना बड़ा हवा बनाया हुआ था वहाँ पर कि भाई ये तो मलिका जान है शाही महल से है ये वेट नहीं कर सकती तो क्या इतनी उनकी वहाँ इज्जत होती थी उस टाइम पे तवाइफ होगी कि भाई ये कहीं शाही महल से आई है?
यार ये अच्छा सवाल है इसका जवाब ऑडियंस से पूछते हैं।
इसका कौन कोई है हिस्टोरियन जो हमें जवाब दे क्या इतनी इज्जत होती थी?
हो सकता है सट्टो पट्टो सट्टो पट्टो एग्जेजरेट कर रही हैं हाँ वो एग्जेजरेट कर रही थी थोड़ा सा हो सकता है ये चीज़।
सट्टो पट्टो को लगता हो कि उनकी अलग दुनिया चल रही हो। हाँ वो कह रही कैसे वेट कर सकती हैं ये भाई उससे मिलवाओ का, कार्टराइट आता है उससे मतलब चल चुपचाप जाके बैठ पहले मैं अपना काम निपटाऊंगा फिर तुम्हें बुलाऊंगा फिर बुलाता है।
हम्म। हाँ। हाँ लेकिन ये कि मलिका जान रिहा करवा लेती हैं उसको आ, आलम को लेकिन बड़ा बहुत ही एट व्हाट कॉस्ट ये असल सवाल है एट व्हाट कॉस्ट तो वो चीज़ थी कि उन्होंने बहुत ही भारी कीमत पे की।
हाँ अपनी इज्जत देकर। हम्म। हम्म। हम्म।
और उस पर यह हुआ कि हमने जो एक चीज़ नोट की कि फरीदन फरीदन को भी कहीं ना कहीं वो रिग्रेट हुआ और वो उसकी वो सॉफ्ट साइड जो है ना वो निकल के सामने आई कि भाई उसको हो रहा कि यार मैं उनको तबाह करना चाह रही थी लेकिन उनकी आबरू वो चीज़ हाँ वो नहीं करना चाह रही थी।
हम्म। उनकी रूह को ठेस नहीं पहुंचाना चाह रही थी मैं।
तो हाँ।
तो एक वो एक होता है ना कि औरत दूसरी औरत का दर्द समझती है तो ये वही एलिमेंट नज़र आया कि भाई इसके साथ जो हुआ वो तो मैं बिल्कुल नहीं चाहती थी किसी के साथ हो तो अल्लाह माफ़ करे ऐसा ना हो कभी भी।
उसने यही बोला। हाँ। बिल्कुल बिल्कुल। तो वो मेरे ख़्याल से बहुत ही एक्सट्रीम लेवल पे एक चीज़ गई और लेकिन ये कि आलम वहाँ से उस उस उसके नतीजे में रिहा हो जाती हैं। और फिर ये होता है कि आपका एक और डेवलपमेंट इसमें मतलब इसमें आलम की और ताजदार की डेवलपमेंट ये होती है कि भाई फाइनली उनको होता है कि नहीं अब हम निकाह करेंगे, उनके पता चल जाता है कि आलम जो है वो प्रेग्नेंट भी है, ठीक है, बच्चा भी है।
हाँ।
तो ताजदार का भी पता चलता है जब वो बताती हैं तो वो निकाह के लिए रेडी हो जाते हैं, अब्बा से बोलते हैं भाई हम तो करेंगे।
हम्म
और फिर वो जाके पहले रिश्ते की बात बात करते हैं तो वहाँ पे भी बड़ा होता है, लेकिन एंड इन दी एंड मलिका जान हाँ वो बनता भी यार उनका वैसे थोड़ा सा दादी जान का नहीं लेकिन ताजदार का बनता था।
बड़ी बेइज्जती होती दादी जान की। हाँ हाँ। ताजदार का तो बहुत बनता है कि दादी तो पहले ही बहुत ज़्यादा जॉली थी उसको कोई मसला ही नहीं था।
हम्म। हम्म।
लेकिन ताजदार थोड़े से पहले दिन से कहते थे कि मैं तवाइफ़ों के मोहल्ले में कदम ना रखूँ मैं तवाइफ़ों के साथ संबंध ना बनाऊँ मैं ये ना करूँ वो ना करूँ।
हम्म।
अल्टीमेटली आप जब उसी को चूज़ करो as a life partner मलिका जान का तो बनता है कि उसकी पूरी लें।
हम्म। हम्म। अच्छा मलिका जान के भी ना ओवरऑल वैसे अगर देखा जाए तो शुरू से अब तक थोड़ी soft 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 होती गई हैं, कहीं ना कहीं ऊपर नीचे हुई ये चीज़, लेकिन ये कि ओवरऑल अब ईजिली पिघल जाती हैं या मान जाती हैं।
हम्म हम्म। देखो जो उनके साथ हादसा हुआ है पुलिस स्टेशन में उसके बाद से उन्होंने जो है ना वो समझ लें कि बहुत ज़्यादा लूज़ कर दिया है ख़ुद को।
हाँ। नहीं, पहले तो छोटी छोटी चीज़ों पे भी बड़ी बड़ी सज़ाएँ और बड़े बड़े डिसीजन लेती थी, लेकिन अब इतनी बड़ी चीज़ें हो रही हैं उसके बाद भी वो दूसरों के लिए, वो जैसे आलम के लिए भी था, वो एग्री हो गई कि ठीक है, वो दस अगर आप कहते हैं दस बजे का टाइम चांद रात पे दस बजे आओगे तो ठीक है, वरना फिर ये कि उसका मुजरा वो चीज़ हो जाएगी।
हाँ हाँ।
वहाँ पे अब्बा जो हैं वो बिल्कुल अगेंस्ट हैं, वो कह रहे हैं कि भाई नहीं मैं तो नहीं करवा सकता, और वो फिर कह देते हैं आपकी कॉल मिला देते हैं कार्टराइट को कि भाई जो बात है।
हम्म हम्म हाँ। कि भाई इसका इंतज़ाम करें आप और अब देखते हैं आगे क्या होता है लेकिन एक चीज़ और भी है कि आपका एक पुराना सवाल था कि साइमा का क्या हुआ?
साइमा का पता चल जाता है, साइमा का पता चल जाता है।
पता चल गया साइमा का क्या हुआ। साइमा बन चुकी है एक बहुत बड़ी इंडियन आइडल।
सिंगर इंडियन, हाँ वो वही ना, वो कहना उस्ताद जी जो हैं वो जाके उधर भी बता रहे हैं और कह रहे हैं कि मलिका जान जिसके तुम इतने वफादार हो, उसने तुम्हारे साथ ये किया वो किया।
हाँ। हम्म, ये समझ में नहीं आ रहा इस, अच्छा इस एपिसोड में लगा है कि सबने जो है ना अब सब सच, सच्चाई के पुतले बन गए हैं सब। सब सच उगल रहे हैं और सब कह रहे हैं भाई एथिकल बातें कर रहे हैं कि नहीं तुम इकबाल का बता दिया जैसे इकबाल को बताया कि भाई उसने बेचा है ऐसा है सलमा को कोई ऐसा नहीं कि वो भाग गई या तुम्हें छुड़वाया इसलिए क्या हाँ हाँ तो हर कोई सच उगल रहा है इसके साथ फिर जैसे अब फरीदन जो है वो पॉजिटिविटी की तरफ़ आ गई कि मलिका जान के साथ ऐसा हुआ है तो ऐसा नहीं होना चाहिए था।
हम्म। हम्म दो नवाबों को भेजा एक साथ।
तो अब लोग सब यूनिटी एंड पॉजिटिविटी शो कर रहे हैं इसके बाद।
और पता पीछे रीजनिंग जो होती है ना कि क्यों अचानक ये चेंज क्यों आ रहा है, अचानक ये क्यों ऐसे हो रहा है, तो वो समझ नहीं आता।
हम्म हम्म। उस्ताद का तो मुझे समझ नहीं आया क्यों।
साथ का ये तो कहना कभी फरीदन की कभी उसके आप कहते हैं कि चलो पैसे के लिए, तो यहाँ पे तो समझ नहीं आया कि यहाँ पे तो कोई पैसे की भी वो नहीं है, तो इतना इतना उसके साथ इतना इमोशनल कनेक्शन कैसे है?
इतना कैसे इमोशनल हो गया भाई? या तो कोई बैक स्टोरी हो या उसके साथ कोई इंसिडेंट ऐसा हुआ हो कि वो वो कहे कि यार नहीं अब मुझे ये नहीं करना वो है ही नहीं।
हम्म। वो है। और दूसरा जो मैंने लास्ट उसमें बोली थी बात कि यार बहुत सारे कैरेक्टर्स गायब अजीब से उनकी कोई सेंस नहीं बनती। शमा का मुझे अभी तक समझ नहीं, शमा भी इसमें बीच में थी, वहीदन की बेटी जो है उसका रोल जो था अभी तक ऑब्वियसली सेकंड लास्ट एपिसोड है, तो क्या कनेक्शन था कि उसकी क्या इंपॉर्टेंस थी कि भाई वो नवाब वही चीज़ करिए, कुछ नहीं, बस ये वही
हाँ। हम्म। सोचा मेरे ख्याल से बहुत कुछ गया है कैरेक्टर के बारे में लेकिन कम एपिसोड्स की वजह से अब आठ से ज़्यादा भी तो कर सकते हो ना कोई इस पर लिमिटेशन तो नहीं होती यार।
ये वही तो कह रहा हूँ आपका जो मैं कहता ना शुरू में भी बात कि यार ये मूवी होती ना तो मेरे ख्याल से क्लोजली और बहुत अच्छे से स्टिच कर सकते थे चीज़ें।
और अगर इसमें कोई ना कोई गैप होता तो हम जाने भी लेते क्योंकि मूवी हमें पता है तीन घंटे से ज़्यादा की नहीं होगी।
हाँ हाँ।
अब वेब सीरीज़ है अच्छा खासा टाइम है one hour and forty five minutes आप कर सकते हो बड़े आराम से तो।
जितनी आप चीज़ खींचोगे उतनी डिटेल लोग एक्सपेक्ट करते हैं कि भाई
या फिर एक और है अगर यहाँ पे म्यूज़िक हटा दिया जाता तो मेरे ख्याल से सब चीज़ों को प्रॉपर जगह मिल जाती कैरेक्टर डेवलपमेंट के लिए और ये सब चीज़ों के लिए।
नहीं, म्यूज़िक तो खैर अलग एक चीज़ है, स्टोरी तो चल ही रही है ना, स्टोरी के अंदर तो लैप्सेस हैं ही।
हम्म। एक बहुत सारी जगह पे मुझे लग रहा है कि म्यूज़िक की ज़रूरत नहीं थी बस वो दिखाया गया है ग्रैंड दिखाने के लिए।
वो बस वही कि सिंस हाँ तवाइफ़ हैं और ग्रैंड दिखाना और सिर्फ उनकी महफिलें सजती हैं तो वो दिखाने वाली चीज़ थी।
हाँ।
लेकिन ये कि हाँ बात वही है कि शमा भी गायब, वली भी, भी वली मोहम्मद भी गायब, सब गायब, आधे से ज़्यादा लोग जो है ना वो उनकी सेंस बन नहीं रही है, तो ये वाला चक्कर है।
हम्म।
खैर लेकिन ये है कि मेन जो चीज़ थी कि बारात नहीं पहुँचती है,
और वो कह देती कि चलो बेटा तैयार हो जाओ तुम्हारा मुजरा होने लगा है।
तो वो और बारात इसलिए पहुँचती है क्योंकि उसको गिरफ्तार करके ले गए
हम्म और साथ में जो नहीं होना था वो हो चुका है।
वहाँ पे उसको उस हाँ उसको बड़ा जो है ना टॉर्चर किया जा रहा है, डंडे मार मार के उसके सर पे। वहाँ पे फरीदन भी पहुँच जाती है अगेन, उसका हमने देखते हैं वो सॉफ्ट कॉर्नर वाली भी पहले मलिका जान के लिए, और वो यहाँ पे आ जाती है क्योंकि देखती है कि वहाँ बारात नहीं पहुँची है, तो आ जाती है कि यार कार्टराइट से बात करके कि इसको जाने दो, ये चीज़ है वो चीज़ है।
हम्म। हम्म।
लेकिन ये कि उनके सर पे ताजदार के लग जाता है डंडा और वो
क्योंकि उसके सर पे सवार होता है पेट्रियाटिज़्म और फ्रीडम का भूत तो वो ये कह रहा होता है आज़ादी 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 इनकलाब जो भी है।
हम्म आज़ाद, इनकलाब इनकलाब जो बात।
सर पे डंडा लगता है और वो अपने खाली के क्या कहते हैं हकीकी से जा मिल जाते हैं।
हाँ। फिर अगेन एक मेन आपका सीन आता है जो कि बड़ा इंपॉर्टेंट मेरे ख्याल से वो था परफॉर्मेंस के हिसाब से, वो ये था कि जब फरीदन जाती है बिब्बो को बताती है कि भाई ताजदार क्या हो गया, बिब्बो जाती है आपका आलम को बताती है, तो आलम के अगेन जो पता एक्सप्रेशन है ना, जब उसको पता चलता है कि यार ताजदार की डेथ हो गई है।
ओहो! ओए होए होए।
ओहो।
वो वंस वो था ना one once one once in a life time expression था जो ब्लू मून भी समझ लें जो कभी इस टाइप की हिस्ट्री में कैप्चर नहीं हुआ था वो ऐसे एक्सप्रेशन थे जो वन टाइम ही आते हैं।
Once in a life time हाँ once in a blue moon. वो उसका दुख मैं देख सकता था, उसके चेहरे पे दिख रहा था कि वो कि क्या है यार, मतलब
जी जी जी। हाँ। खामोशी कलाम बन गई थी उनके। या छोड़ें यार आलम को कितना हम अभी रगड़ा देंगे अब है तो है।
जबकि मतलब वो बेटी मलिका जान की है जो जितना एक्सप्रेस करती हैं और हर चीज़ है, मतलब वो लगी नहीं थी बेटी है।
हाँ। हम्म।
क्या तो अपना ज़ुल्फ़िकार साहब का इसका कसूर है क्योंकि ज़ुल्फ़िकार साहब भी गायब हो जाते थे तो हमें पता नहीं लगता, वो चुप चुप रहते हैं, उनके एक्सप्रेशन है, वो चश्मे पहने रखते हैं, दिखता नहीं है आंखों में उनके क्या है, हो सकता है ज़ुल्फ़िकार साहब पे गई होंगी ये, आलम ज़ुल्फ़िकार साहब पे गई है।
<laughs> हाँ इनके एक्सप्रेशन गायब हो जाते हैं। हाँ उन उनकी कैरेक्टरिस्टिक ट्रेट्स सारे उनके अंदर आए हुए हैं। तो खैर ये तो चलता रहेगा। ख़वातीन हज़रात ये था हमारा आज का रिव्यू।
हाँ।
उम्मीद करते हैं आपको पसंद आया होगा। लास्ट रिव्यू हमारा रह गया ज़रूर देखिएगा। इससे पहले कि आप देखें आप क्ले टीवी को लाइक करें सब्सक्राइब करें कमेंट करें अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। कल आपसे की मुलाकात। Bye bye.
Like, share, and subscribe Clay TV and do not forget to click on the bell icon.